Assalamu alaikum children. I hope you are all well. Children, today we will do the math. Today we will do fractions. Let's start today's work. बच्चों आज हम फ्रैक्शन का यूनिट करेंगे। हमारा जो फ्रैक्शन है वो है यूनिट नंबर सिक्स है हमारा और बच्चों हमारा टॉपिक भी फ्रैक्शन है। तो बच्चों आपको जहाँ यहाँ पर जो है थ्री सर्कल्स नज़र आ रहे हैं वन टू थ्री। मैंने इन थ्री सर्कल्स को ड्रॉ करके और यहाँ पर मैंने आपको जो फर्स्ट आपको सर्कल नज़र आ रहा है वहाँ पर आप देख सकते हैं कि वहाँ पर आपको एक पार्ट जो है कलर में नज़र आ रहा है। उसके बाद जो सेकंड वाला सर्कल है वहाँ पर आपको जो है टू पार्ट्स कलर नज़र आ रहे हैं और ये जो लास्ट में आपको सर्कल नज़र आ रहा है यहाँ पर जो है थर्ड आपके जो पार्ट्स हैं वो कलर्ड में है। तो बच्चों ये जो मैंने सर्कल्स इनको ड्रॉ करने के बाद इनको मैंने एक एक और टू टू और थ्री पार्ट्स को मैंने जो कलर्ड किया है इसका मतलब ये है बच्चों कि मैंने इन सर्कल्स को ड्रॉ करने के बाद इनको मैंने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब आप दे जिस तरह के अब आप देखें जो आपका फर्स्ट वाला सर्कल है वहाँ पर अब इस तरह सर्कल आप सबको पता है कि हम इस तरह ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो बच्चों आप सर्कल को ड्रॉ करने के बाद सेंटर में मैंने यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दी है। इस लाइन का मतलब ये है कि हाफ पार्ट जो सर्कल का ये बन रहा है और हाफ पार्ट सर्कल का ये बन रहा है, ठीक है। इसी तरह बच्चों ये जो आपका सेकंड वाला सर्कल है वहाँ पर भी मैंने इसी तरह जो हाफ लाइन मैंने ड्रॉ की है, ठीक है, फुल नहीं है, प्रॉपर फुल मैंने नहीं की है, मैंने यहाँ पर बिल्कुल सेंटर से ये लाइन ड्रॉ की है और मैं इसको यहाँ ऊपर तक फ्रंट तक लेकर गई हूँ, ठीक है। और इसी लाइन के मैंने जो मैंने जो एक साइड है मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दी और दूसरी मैंने लाइन की जो साइड है वो यहाँ पर ड्रॉ कर दी, ठीक है। इस तरह मेरे जो सर्कल के वो थ्री पार्ट्स बन गए हैं, वन टू थ्री। उसके बाद बच्चों ये जो लास्ट वाला आपको सर्कल नज़र आ रहा है इसी तरह मैंने बिल्कुल सेंटर में ये लाइन ड्रॉ की है, ठीक है। लाइन ड्रॉ करने के बाद यहाँ मैंने बिल्कुल सेंटर में से इसी तरह एक और लंबी सी लाइन जो ड्रॉ कर दी है। इस तरह बच्चों ये मेरे इस सर्कल के जो थर्ड वाला है इसके मेरे one two three four four parts बन गए हैं। तो बच्चों अब मैंने सबसे पहले आपको जो है थ्री सर्कल्स का मैंने आपको डिटेल से बता दी है। तो बच्चों अब आज का हम काम स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों अब आपको सबसे पहला जो सर्कल नज़र आ रहा है वहाँ पर अब आपके टू पार्ट्स है, ठीक है, इक्वल है, ये भी आपको नज़र आ रहा है, ये भी आपको नज़र आ रहा है, टू पार्ट्स है, लेकिन ये दोनों इक्वल है, ठीक है, कोई यहाँ पे आपको कम या ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा होगा। बिल्कुल सेंटर में लाइन ड्रॉ हुई हुई है और बिल्कुल सेम आपको साइड जो पार्ट्स हैं वो इक्वल नज़र आ रही है, ठीक है। बच्चों अब एक साइड जो है इस सर्कल की वो कलर्ड में है और दूसरी जो साइड है वो वो विदाउट कलर है, ठीक है, वो कलर के वो उसमें कलर नहीं हुआ हुआ, एक पार्ट पे कलर है और सेकंड वाले में कलर नहीं हुआ हुआ। तो क्लास यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक लाइन आप ऐसे छोटी सी ड्रॉ करेंगे, ठीक है? उसके बाद हम करेंगे, अब आपने टोटल यहाँ पे पहले जो पार्ट्स है, कलर और विदाउट कलर, इन दोनों पार्ट्स को आपने देखना है कितने हैं, इस सर्कल के अंदर कितने हैं, वन टू, ठीक है? तो हम यहाँ नीचे पहले मेंशन करेंगे टू। अच्छा, उसके बाद हमने अब ये देखना है कि इस सर्कल के अंदर जो है कलर्ड पास पार्ट कौन सा है, ठीक है? कलर्ड पार्ट बच्चों आपका है ये वाला ग्रीन वाला, इसमें कलर नहीं हुआ, सिर्फ आपके इस सर्कल का एक पार्ट कलर्ड है, तो मतलब आप यहाँ पर लिखोगे वन, ठीक है? तो बच्चों ये पूरा आप इसको कैसे पढ़ेंगे, वन बाय टू, ठीक है? आप वन आउट ऑफ टू भी कह सकते हो, लेकिन अगर आपको इजीली वन बाय टू कहना आता है तो आप वन बाय टू कह लो, ठीक है? इसको हम कह देंगे वन बाय टू। बच्चों इसको मैंने जो छोटी सी ये मैंने लाइन लगाई है, इसके नीचे जो मैंने टू लिखा है, इसका मतलब ये है कि मैंने इस सर्कल के जो इक्वल पार्ट है टोटल को काउंट करके मैंने यहाँ नीचे लिख दिया, ठीक है? और ऊपर वन इसलिए लिखा है कि मैंने इस सर्कल के अंदर जो कलर्ड पार्ट था ना, मैंने उसको सिर्फ यहाँ पे मेंशन करना था। तो हमारा इस सर्कल के अंदर जो एक कलर्ड पार्ट है, एक हिस्सा जो हमारा कलर्ड में आ रहा है, तो वो हमारा वन है, तो हम यहाँ पर वन लिखेंगे, ठीक है? इसी तरह बच्चों हम लोग अब सेकंड सर्कल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे लाइन लगाऊंगी, ठीक है? अब यहाँ पर हमने देखना है कि इस सर्कल के अंदर टोटल कितने जो पार्ट्स बने हुए हैं, कितने पोर्शन हैं, वन टू थ्री, टोटल थ्री है, ठीक है? तो हम यहाँ नीचे लिखेंगे थ्री। उसके बाद बच्चों अब इस सर्कल के अंदर कलर्ड पार्ट्स कितने हमने वो चेक करने हैं, वन टू, ठीक है? थर्ड वाला जो है उसमें कलर नहीं हुआ हुआ, इस सेकंड वाले सर्कल के अंदर सिर्फ टू पार्ट्स कलर्ड है, तो हम यहाँ ऊपर लिखेंगे टू, ठीक है? तो हमारा ये जो इसको हम प्रॉपर कैसे पढ़ेंगे, टू बाय थ्री, ओके। बच्चों यहाँ पे लास्ट में जो सबसे पहले मैं नंबर लिखती हूँ ना आपके सामने, यहाँ पर हमने सर्कल के टोटल पार्ट्स लिखने होते हैं, बीच में कलर्ड पार्ट्स भी आ जाते हैं, बीच में विदाउट कलर्ड पार्ट्स भी आ जाते हैं, ठीक है? और ये जो मैं ऊपर लिख रही हूँ सेकंड नंबर पे मैं ऊपर जो नंबर लिखती हूँ वहाँ पर सिर्फ हमने कलर्ड पार्ट्स का नंबर लिखना है, ओके। उसके बाद बच्चों अब आप थर्ड वाले पार्ट पे आ जाओ, सर्कल है आपका, सबसे पहले सिर्फ हम यहाँ पे लाइन लगाएंगे, ठीक है? अब हमने यहाँ पे टोटल इस सर्कल के पार्ट्स पहले चेक करें, टोटल इस पूरे सर्कल के अंदर कितने पार्ट्स बने हुए हैं, वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे हम लिख देंगे फोर, ठीक है? टोटल यहाँ पे पार्ट्स जो है इस सर्कल के अंदर वो है फोर। क्लास अब हमने देखना है कि इस सर्कल के अंदर जो है फोर पार्ट्स है, फोर में से कितने पार्ट्स जो है कलर्ड में है, वन टू थ्री, तो हमारे पास जो कलर्ड पार्ट्स है वो है थ्री, तो हम इसको पढ़ेंगे थ्री बाय फोर, ठीक है? तो बच्चों ये आपका फर्स्ट सर्कल हुआ वन बाय टू, सेकंड वाला हुआ टू बाय थ्री, उसके बाद जो आपका लास्ट वाला वो हो गया थ्री बाय फोर। इसी तरह क्लास अब आप देखें आपके सामने जो ये टू शेप्स बनी हुई हैं, ठीक है? इन शेप्स के अंदर भी जो हैं थ्री आपको जो पार्ट्स है वो कलर में नज़र आ रहे हैं, उसी तरह नीचे भी आपको जो एक शेप नज़र आ रही है। तो क्लास थ्री अब आपने क्या करना है कि उसी तरह सबसे पहले हम यहाँ पे लगाएंगे लाइन, ठीक है? लाइन लगाने के बाद हमने इसके अंदर पहले टोटल जो है पार्ट्स चेक करने हैं कि टोटल पार्ट्स कितने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव ठीक है? तो यहाँ टोटल हम लिख दिया, यहाँ पे फाइव पार्ट्स हमें नज़र आ रहे हैं। अब यहाँ पे कलर्ड पार्ट्स कितने हैं वो हमने काउंट करने हैं। One two three coloured parts है थ्री तो हम इसको करेंगे, पढ़ेंगे थ्री बाय फाइव उसके बाद ये जो है लास्ट में टोटल यहाँ पे पार्ट्स हुए one two three coloured parts हो गए वन वन बाय थ्री तो बच्चों, इसी तरह आपका जो है नीचे सेकंड आपका जो है टॉपिक स्टार्ट हो रहा है ऑर्डरिंग फ्रैक्शन बच्चों ऑर्डरिंग फ्रैक्शन जब हम लोग स्टार्ट करते हैं, बच्चों अब ऑर्डरिंग फ्रैक्शंस में आप देख सकते हैं आपके सामने one two three four four circles बने हुए हैं, ठीक है? फ़र्स्ट वाले सर्कल में आपके पास जो है थ्री पार्ट्स कलर्ड में है सेकंड वाले सर्कल में वन पार्ट आपका कलर्ड में है, उसके बाद ये जो आपका थर्ड वाला सर्कल है, इसके अंदर जो फाइव पार्ट्स वो कलर्ड में है, और ये जो आपका लास्ट वाला सर्कल है, वहाँ पर जो है टू पार्ट्स कलर्ड में है। बच्चों, आपको हर सर्कल के ऊपर जो कुछ नंबर्स भी लिखे नज़र आएँगे, three by six, one by six, five by six and two by six, ठीक है? तो बच्चों, अब ये नीचे आपको जो नज़र आ रहे हैं असेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर। बच्चों, असेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर वैसे तो ये है कि आप कर चुके हैं, आपको पता है कि जो हमारा असेंडिंग ऑर्डर है वो हम लोग स्मॉलेस्ट से स्टार्ट करते हैं और ग्रेटेस्ट पे हम लोग उसको एंड करते हैं। और बच्चों, जो हमारा डिसेंडिंग ऑर्डर होता है वो हम लोग जो है ग्रेटेस्ट से स्टार्ट करते हैं और स्मॉलेस्ट पे हम उसको एंड करते हैं, ठीक है? अच्छा क्लास, अब सबसे पहले मैंने आपको उन सर्कल्स के बारे में बताया और मैंने आपको ये भी शो किया है कि सर्कल्स के ऊपर, हर सर्कल के ऊपर एक एक नंबर भी लिखा हुआ है, ठीक है? बच्चों, अब नीचे असेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर के ये पोर्शंस बने हुए हैं क्लास। तो अब आपने क्या करना है कि अब अभी मैंने आपको बताया है कि असेंडिंग ऑर्डर हम स्मॉलेस्ट नंबर से स्टार्ट करते हैं और ग्रेटेस्ट नंबर पर एंड करते हैं, ठीक है? तो बच्चों, अब यहाँ पर आपने इस हिसाब से जो है स्मॉलेस्ट नंबर से स्टार्ट करना है और असेंडिंग ऑर्डर ऐसे कंप्लीट करते जाना है, ठीक है? तो बच्चों, असेंडिंग ऑर्डर है सबसे पहले। अब हमने यहाँ पर ये देखना है कि हमारा सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा बनना है, ठीक है? नीचे वाले जो बाय के नीचे वाले नंबर है वो बिल्कुल सेम है, सबके नीचे सिक्स सिक्स है, ठीक है? मतलब इसका ये है कि ये जो आपके पास फोर सर्कल आपको नज़र आ रहे हैं, इन सर्कल्स के अंदर जो है टोटल पोर्शन बने हुए हैं, पार्ट्स बने हुए हैं, सिक्स बने हुए हैं, ठीक है? तो हमारे ये जो बाय के नीचे नंबर है टोटल सिक्स है, सेम है। तो हमने इन ऊपर वाले नंबर्स को चेक करना है कि ऊपर वाले नंबर्स में कौन सा स्मॉलेस्ट नंबर है। तो बच्चों, यहाँ पर हमारा स्मॉलेस्ट नंबर हुआ वन, तो हम यहाँ पे करेंगे वन बाय सिक्स, ठीक है? वन बाय सिक्स के बाद हमारा जो होगा होगा two by six, two by six, two by six के बाद हम लोग करेंगे three by six, three by six के बाद हम लोग करेंगे फाइव बाय सिक्स, ठीक है? उसके बाद अब डिसेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर में बच्चों हम लोगों ने ग्रेटेस्ट नंबर से स्टार्ट करना है। ग्रेटेस्ट नंबर से हमारा स्टार्ट होगा ये फाइव बाय सिक्स, उसके बाद हो जाएगा ये वाला।
Three by six. Three by six के बाद आप करोगे two by six. Two by six के बाद आप लोग करोगे वन बाय सिक्स। तो क्लास अभी मैंने आपको जो है मैंने आपके सामने सर्कल्स ड्रॉ किए हैं, उसके बाद मैंने आपके सामने असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर किए हैं। तो बच्चों अब हम जो है मैं आपको बुक से भी बताती हूँ कि बुक वाले जो क्वेश्चंस हैं वो आपने कैसे करने होंगे।